दूप में रहने से विटामिन D की खुराख मिल सकती है लेकिन इतनी चिलचलाती गर्मी और सूरज की चुपती किर्णों में समय बिताना संभव नहीं है ऐसे में आप कुछ खाने की चीजों से इसकी आपूर्ती कर सकते हैं आईए आपको बताते हैं कि किन चीजों से विटामिन D मिल सकता है गाई का दूद प्राकरतिक रूप से केल्शियम, फॉस्फोरस और राइबो फ्लेविन सहित कई पोशक तत्वों का अच्छा सोर्स है लेकिन विटामिन D के पर्याप्त खुराक के लिए आपको विटामिन D फॉटिफाइड दूद लेने की ज़रूरत है जिसमें विटामिन D को अलग से मिला कर दूद में पैक किया जाता है हर दिन एक ग्लास दूद पीने से शरीर में विटामिन D की कमी पूरी हो सकती है जो लोग लाक्टोस इंटॉलरेंट और दूद का सेवन नहीं करते हैं वो संत्रे का जूस पी सकते हैं अगर फ्रेश संत्रा अविलेबल नहीं हैं तो आप स्टोर्ड औरेंज जूस को खरीद कर भी पी सकते हैं लेकिन याद रहे कि आप अपने डॉक्टर से इस बारे में एक बार बात जरूर कर लें अंडे एक बहुत ही निट्रिशन्स खादे पदार्थों में से एक है आपको पूरा अंडा खाना चाहिए क्योंकि एक अंडे में अधिकांश प्रोटीन उसके सफेध हिस्से में पाया जाता है जबकि फैट, विटामिन और मिनरल्स इसके योक में पाये जाते हैं रिसर्च में पाया गया है कि अंडे विटामिन डी के अच्छे प्राकृतिक सोर्सेज में से एक है ओट मील हम अक्सर खाते हैं और ये शरीर के लिए बहुत अच्छा भी होता है जब विटामिन डी की बात करें तो दूसरे खाने की तुलना में इसमें इसकी कम खुराक पायी जाती है लेकिन फिर भी आप इसका सेवन जरूर करें मश्रूम भी उन कुछ खादे पदार्थों में से है जिसमें विटामिन डी का सोर्स नेचुरली काफी होता है तो मश्रूम को भी अपने डाइट में जरूर शामिल करें तो ये हैं वो कुछ खादे पदार्थ जिनसे आप बिना धूप में रहे विटामिन डी ले सकते हैं